textile इंडस्ट्री में भारत लगातार प्रयास तो कर रहा है, लेकिन चीन और बांग्लादेश की चालाकियों की वजह से भारत कहीं ना कहीं इसमें पिछड़ता दिखा है। वैसे बांग्लादेश की बात करें तो उसको यूरोप में कई देशों से मोस्ट फेवर्ड नेशन यानी कि एमएफएन का दर्जा प्राप्त है, जिसकी वजह से बांग्लादेश को किसी भी तरह की ड्यूटी भरने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जिसके चलते वो चीनी मदद के सहारे धड़ल्ले से textile इंडस्ट्री के एक्सपोर्ट में एक छत्र राज कर रहा है, जिसकी वजह से आपको यूरोप और अमेरिका में मेड इन बांग्लादेश के टैग के साथ सारे कपड़े दिखाई देंगे। लेकिन वो कहते हैं ना, वक्त बदलते देर नहीं लगती, और कुछ ऐसा ही होता हुआ भी दिखाई दिया है। दरअसल यहाँ सारा खेल लो लेबर कॉस्ट का है, जिसके चलते बांग्लादेश अब तक सस्ते लेबर के सहारे भारत से बढ़त बनाए हुए था। लेकिन अब खबर ये निकल के आ रही है जिसमें भारत ने चीन और बांग्लादेश की चालाकियों को सीधे सीधे नाकाम कर दिया है। ये तो आप जानते ही होंगे, बांग्लादेश में बिजली का संकट अपने 10 सालों के उच्चतम स्तर पर है और इन सारी इंडस्ट्रियों के लिए आपको बिजली की ही आवश्यकता होती है, चाहे वो textile इंडस्ट्री हो या फिर गारमेंट इंडस्ट्री हो, जो कि अब बांग्लादेश में काफ़ी महंगी हो चुकी है। लेकिन भारत के केस में ये बिल्कुल भी अलग है, क्योंकि भारत में बिजली सस्ती है, वहीं भारत में बांग्लादेश के मुकाबले लेबर कॉस्ट भी सस्ती हो रही है, जिसका फ़ायदा भारत को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। क्योंकि यहाँ बांग्लादेश को मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा मिलने के बावजूद भी ये उसके लिए अब किसी भी काम का नहीं दिख रहा है, क्योंकि भारत कॉस्ट के मामले में बांग्लादेश को पटकनी देता नजर आएगा। फिर चाहे अमेरिका हो या यूरोप, सब कोई भारत में बने हुए कपड़ों का ही इस्तेमाल करते नजर आने वाले हैं, क्योंकि यह बात सस्ती चीज़ की हो रही है जो अब भारत इन देशों को मुहैया करवाने वाला है। वहीं आप ये जानते होंगे, अगर आपसे कुछ नहीं हो पा रहा है तो दुनिया भी आपकी तरफ देखने के लिए इच्छुक नहीं होगी। वहीं अगर आपने एक ऐसा रिकॉर्ड बना दिया है जो बड़े देश भी नहीं कर पा रहे हो, तब आप समझ लीजिए दुनिया के बड़े देश भी आपको साथ लेने के प्रयास तेज कर देंगे। और ऐसा ही कुछ होता भी दिख रहा है। ये तो आप जानते होंगे, भारत ने chandrayaan-3 लॉन्च करके एक नई शुरुआत को अंजाम दे दिया है। वहीं भारत के ऐसा करने के 6 से 8 दिन ही बीते होंगे कि रूस ने एक बड़ा ऑफर BRICS देशों को दे दिया है। दरअसल रूस स्पेस इंडस्ट्री में आत्मनिर्भर बनने के लिए ऑर्बिटल स्पेस स्टेशन के निर्माण में लगा है, जो लो अर्थ ऑर्बिट में काम करेगा। इसकी मदद से रूस कॉस्मिक रेडिएशन समेत कई चीज़ों के बारे में जानकारी जुटा सकेगा। तभी इसी को लेकर रूस ने BRICS देशों को इससे जुड़ने का बड़ा ऑफर दे दिया है। वहीं जहां भारत की बात है तो रूस का ये प्रस्ताव एक बड़ी शुरुआत और स्पेस इंडस्ट्री में भारत को बड़ी ताकत देने का काम करेगा। पर भारत पहले से ही अपने स्वदेशी स्पेस स्टेशन के ऊपर काम करना शुरू कर चुका है, जिसमें isro अपनी बड़ी भूमिका निभा रहा है। वहीं भारत के चंद्रयान और गगनयान मिशन सफल होते दिखाई देते हैं तो भारत को अपने स्वदेशी स्पेस स्टेशन के कार्यक्रम को आगे बढ़ाने में बड़ी मदद मिलती दिखाई देगी। वहीं आप सबको क्या लगता है, क्या भारत को रूस के इस प्रोजेक्ट में आगे बढ़ना चाहिए या भारत को अपनी स्वदेशी क्षमता को बढ़ाते हुए अपने स्पेस प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहिए?